जग्यासो मित्रों बहुत-बहुत अभिनंदन हैं आपका दिव-विस्रजण में परतेक दिवस की भाती आज भी लाइव-चर्चा का हम प्रारम्ब कर रहे हैं आज का जो विशे है वह योगी के मोक्ष प्राप्ती से है शिव योगी कैसे मोक्ष प्राप्त करता है शिवयोगी कैसे ले को प्राप्त करता है और किसके परिणाम से उसका ले संबह हो पाता है किसके परिणाम से उसके जीवन का कल्यान संबह हो पाता है तो पीछे जो सुत्र बताया गया बीजावध हानम सिद्ध सत्व सिध्धी को प्राप्त करने वाला योगी स्वातंत्र सद्धी को प्राप्त करने वाला योगी योगी ऐसी शक्ति को प्राप्त करता है कि किसी भी शरीर पर नियंतरन कर सकता है किसी भी शरीर पर नियंतरन कर सकता है और उसके लिए उसे कुछ टेक्निक की आवशकता नहीं पढ़ते कि सुभावी के रूप से उसका नियंत्रण बन जाता है, सुभावी के रूप से तत्तों पर उसका नियंत्रण अस्थापित हो जाता है, वो सुभावी के रूप से है क्योंकि वो ऐसी अवस्था में जा चुका है, कि जहां पर तत्तों पर उसका नियंत्रण रहता है और अंत परंतु योगी को सावधान करते वे बताया गया बीजावधानम, अर्थात योगी को चाहिए कि संपुर्ण ब्रमान के मूल स्वरूप बीज रूप में बीज का ही वह ध्यान करे, वो अन्यत्र का ही ध्यान न करे, क्योंकि बीज का ध्यान करने से, बीज से जुड़े रहने से ही उसकी सारी स्वतंतरता और सारी सिद्धियां है, और योगी जानता है इस विशय को तो वो उसी में अपना अवधान करता है, बीज के प्रती ही वो सावधान रहता है और इसका परिणाम क्या होता है, अगले सु प्राशक्ति में सदा सावधान रहने वाला योगी आसनस्त ही परमानंद रूपी संवित सिंधू में सुख से निमजित तनमें होता रहता है उसका लए उस ब्रह्म में होता रहता है योगी का लए जो है उस ब्रह्म में होता रहता है और वह अपने लए की और आगे बढ़ते बढ़ते पूर्ण मुक्ती को भी प्राप्त करता है तो योगी का लए कैसे होता है इस बात को समझाने के लिए तभी होता है जब वो बीज के परती अपने मुख्य उद्देश के परती सावधान रहता है और बीज का अवधान कभी त्यागता नहीं है बीज का अवधान कभी त्यागता नहीं है बीज में लगे रहता है तो वो ले को प्राप्त होने लग जाता है उसका ले होता है निमजती मतलब मजन हो रहा है उसका ले हो रहा है वो उस ब्रह्म के साथ एक रूप हो रहा है वह अपने भाव को खोकर उस ब्रह्म भाव में लीन हो रहा है ब्रह्म में लीन हो रहा है वो इस प्रक्रिया में चला जाता है इस प्रोसेस में चला जाता है हाँ यहाँ पर पूरा मोक्षे तो उसका नहीं हुआ लेकिन एक प्रोसेस बन रहा है एक आवस्था बन रही कि उसने इस स्वतंतरता में पर ध्यान नहीं दिया कि वो सभी सरीरों पर नियंतर कर सकता है और इधर उधर वो सबको अपने कंट्रोल में रख सकता है लेकिन उसने बीज पर ध्यान दिया और उसका बीज में ही ले होना शुरूर कि अगर बीज पर नहीं ध्यान देगा उन्हें विश्यों पर ध्यान देगा तो संभाव है कि वो पतन की ओर भी चल पड़े, वो पतन की और भी चल पड़े फिर, फिर से वो फसना शुरू कर दे, बहुत तरह की बातों में, बहुत तरह की चीजों में, नहीं तो वह बीज की और ही जाता रहता है, और उसमें उसका ले होता रहता है, और वो ले की प्रक्रिया जो है, वो फास्ट हो जाती ह तो जो सहज विद्या जो उसको शिव योग प्राप्त है वही सहज विद्या है उसके लिए सहज विद्या के बल से मूल तत्यों पर अवधान ब्रह्म पर अवधान दृष्टी को जमाता हुआ उसी पर अपना सारा फोकस उसका रहेगा उसके साथ एक हो जाता है और शिव योगी अपने मूल भूत शात बल रूपी आसन पर अथ्वा उदान नामक प्रान रूपी आधार पर आरूड होकर अर्थात उसी पर उदान वायू क्योंकि मस्तिश्की और उसकी दिशा है ध्यान में उदान वायू ही है जो हमें ध्यान में सहायक होता है और उदान वायू बिगड़ने से रेप्रेशन होता है मन की चंचलता बढ़ जाती है बहुत तरह के जो मांसिक रोग आते हैं वो उदान वायू के कारण आते हैं उदान वायू के अनियंतर्थ होने से असयमित होने से लेकिन उदान वायू सही रहने से बहुत अच्छा ध्यान होता है साधना होती है बहुत अच्छी इसलिए यहाँ पर उदान, उदान नामक परान रूपी आधार पर आरूड होकर उस पर सवार होकर, उदान रूपी परान पर उसी पर विर्शानत होकर बिना हो परतिहार आधी के कश्ट को जिले उसके लिए परतिहार धारना नहीं रह जाता, वो तो समाधी में लीन हो रहा है, अराम से स्वमेव उस ब्रह्मर उपी परम शिवतत्तों में अंतर लीन होता रहता है, योगी कैवल की प्राप्ति करता है, जो योगी सिद्धियों में ना उलजकल बीज में ही ध्यान रखता है वही ऐसे परमधाम की प्राप्ति करता है, वही ऐसी अवस्था को प्राप्त करता है, और अगर बीज को छोड़ कर, वह अगर फिर भी कहने का तात पर बीजा वधानम इसलिए पहले सुत्र बताया, क्योंकि वहाँ पर भी संभावना है, योगी खुला सा इधर उधर जाकर पतन के मार्क में भी जा सकता है, इसलिए प्रारंब से बीज पर ध्यान रहना चाहिए, और रही बात है, योगी के द्वारा सिध्धियों का प्रसार होना तो वह अपने आप ही होता रहता, वो करने के जुरत नहीं पड़ती, वो intentionally करने के जुरत नहीं पड़ती, योगी के वश में सारी चीजे हैं, तो क्यूं वश में करेगा, और वो क्यूं है, बीजा वधानम के कारण है, योगी उसने बीज का ध्यान किया है, अपने आपको बीज से जोड़के रखा है, तो बीज से जोड़के रखने के कारण ही उसका संपुर्ण नियंतरन है, ठीक है, तो य ये सब हमें बातों को समझना पड़ेगा और हम समझेंगे तो निश्य ही ये विश्य इस पश्ट होगा तो बीजावध हानम का परिणाम क्या मिलेगा उसे क्यों लै और परमानंद का अनुभाव करेगा उसका लै होगा लेकिन अब लै होने का भी एक एक सिध्धी आ जाएगी अब यहाँ पर भी अब तो पहले देखे उसको स्वातंतर सिध्धी स्टेप वाई स्टेप बातों को समझाया जा रहा है सहज विद्या को समझाया गया वहां सिध्धी आ आती है फिर एक ऐसी वस्था आती है जहां पर वो स्वतंतर भाव हो जाता है तो वहां सिद्धियां आ जाती है कि वो सारे शरीरों पे नियंतरन कर सकता है सबी वस्तुमों पे नियंतरन उसका आ जाता है स्वतंतर हो जाता है शरीर के बंधन से और अंताकरण के बंधन से मुक्त हो जाता है योगी स्वतंतर भाव में इसलिए उसको स्वातंत्र भाव कहा गया अब जो है उसमें भी वो नहीं फसा step-wise step शिवसुत्र बताने की कोशिस कर रहा है अगर वो उसमें भी नहीं फसा और बीज पे अपना ध्यान रखता है बीज अब धानम में ध्यान रखता है तो ले की प्रक्रिया में वो ले होना शुरू कर देता है और ले की प्रक्रिया से जूड कर पूरी तरह से ले होकर मोक्ष को प्राप्त करता है लेकिन अभी आगे की बात नहीं बता रहा है शिवसुत्र अभी मात्र ले होने की प्रक्रिया पर ध्यान है कि मजण हो रहा है, ले हो रहा है, ले हो रहा है वो, उसमें डूबकी लगा रहा है, डूब रहा है वो, मजण होने का मतलब क्या है? तो उसमें डुबकी लगा रहा है, उसका मजण हो रहा है लेकिन उससे क्या होगा, अभी एक और सिद्धी आन पड़ेगी एक और सिद्धी उसके अंदर आ जायेगी, कौन से सिद्धी अब आएगी वो अगले सुत्र में हम चर्चा करेंगे अगले सुत्र में हम देखेंगे तो बीजा वधानम का क्या परिणाम होगा उस विशय को यहाँ पर बताया गया ठीक है जिग्यासू तो इस प्रकार से हम एक एक सुत्र को चर्चा करते हुए हमें कहां तक सुत्र पहुंचाता है इन सब बातों को हम कई बाधाएं योगी के जीवन में आती है कई अवस्थाएं आती है लेकिन अगर उसका ध्यान बीज पर है अपने लक्ष पर है संपुर्ण ब्रमांड का मूल कारण जो बीज ब्रह्म है उस पर ध्यान है तो निश्य ही वो कर लेता है संसार में वो रहे ये योगी का विशय ये भी ध्यान रकेगा कि आप इसी लिए पतंजलीयोग सुत्र क्या कहता इस विशय में आपका विक्तिगत विशय है भाईया कोई दूसरा आपके लिए कुछ नहीं कर पाएगा कोई दूसरा आपके लिए कुछ नहीं कर पाएगा आप कोई साले साव धनिया रखने दूसरा क्या कर लेगा इसमे क्योंकि अगर आप सही जगह पे रहोगे तो मुक्ति आपको मिलेगे नहीं रहोगे तो फस हो गया, इसलिए आपके अलावा कोई दूसरा जम्मेदार नहीं है, कोई दूसरा विक्ति ना बन भी नहीं सकता, अगर वो कोशिश भी करे तो नहीं बन पाएगा, वो कोशिश भी व्यर्थ का कोशिश प्रयास होगा फिर, इसलिए योगी बिलकुल सधारन विवहार हुए लोक विवहार में सधारन रहते हैं वो, ऐसा नहीं कुछ विशेस प्रदर्शन की मैं बहुत सिद्ध पुरूश हूँ या मैं बहुत हूँ, नहीं, भगवान कृष्ण कैसे रहते थे, परम योगी थे, सद्ध योगी थे, लेकिन बिलकुल सधारन मनुष्यों की तरह अपने विवहार को रखना, और कई ऐसे योगी हुए, लोक विवहार में हूँ ऐसे ही बने रहते हैं, लेकिन साथ ही साथ, वो अपने बीज से हमेशा जुड़े रहते हैं, और व्यर्थ सिद्धियों का प्रदर्शन या प्रियोग में नहीं लगते हैं, ठीक है, तो इस त तरह की इस्थिती योगियों के लिए बनती है, तो हमें यह बात समझने की आवशकता है, और फिर जब वो ले होने लगेगा, तो अगली अवस्था क्या बनेगी, अगले सुत्र में बताया गया है, तो अगले सुत्र पे चलचा हम अगले व्याख्यान में करते हैं, तो चल 12 जुलाई से शुरू होगा, ज्वाइन करना चाहते हैं, कर सकते हैं, अभी भी, ठीक है, तो प्राकर्तिक चिकित्सा का भी बहुत महत्व है, ज्वाइन करना चाहते हैं, जरूर लाब उठाईए, तो जिग्यास्वों इसी के साथ, आज के आज के इस कारिकरम को हम यहां व मिलते हैं, लाइव चर्चा में, बहुत बहुत आभार आप सभी का